हालो बाइस, वेलकम टू पूरी पड़ाई, तो और हम स्टार्ट करने वाले हैं CSS line height line की heights कैसे बढ़ाएंगे, मतलब कि line के बीच में spaces कैसे देंगे, वो हम देखेंगे the CSS line height property, यह आपकी एक property है, is used to specify the space between the lines जो आपकी lines बनी हुएं, इसके बीच में spaces कैसे तरह देंगे, इसके लिए हम लिखेंगे line height, इसमें हम लिख सकते हैं 3, 4, 5, 6, 7, 8, यह लिख सकते हैं different front so as per requirement आप use कर सकते हैं, तो हम इसे practically use करके देखेंगे के चीजें कैसे तरह से work कर रहे हैं, इसके लिए अपने notepad पे जाएंगे notepad पे आपका हमें पता है कि जो CSS है, उसे हम start करते है, style text है और हम से end करते है, style text है अगर हमें spacing बनानी है, जैसे paragraph के बीच में spacing बनानी है तो हम इसमें लिखेंगे P और इसके बाद हम spacing देंगे हम देंगे line space, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप लिखा हुए line height तो आप line height देंगे, line space देने के लिए line height और इसके बाद colon लगाएंगे, और colon में हम लिखेंगे 2 3, 4, 5 कुछ भी लिख सकते हैं और इसे मैं करूँगा save save मैं यहाँ पर कर रहाँ css line height.stml से आपका जो stml लगाना जुरूरी है ताकि आपकी file जो है stml में convert हो जाए इसे मैंने save कर दिया है save करने के बाद css line height यहाँ पर आप देख सकते हैं css line height.stml की एक file बन चुकी है इसे हम open करेंगे google chrome में किसी भी browser में open कर सकते हैं आपकी line की height बन चुकी है मैं आपको दिखा दे रहाँ चीज़ें कैसे work कर रहे हैं यह तो आपका छोड़ा से example था आपका इसको हम copy करते हैं क्योंकि आपके पास काफी lines होगी तो आपको properties और zone में आएंगी इसको मैं करता हूँ save करूँगा इसको हम refresh करते हूँ तो यहां से भी आप refresh कर सकते हैं reload कर सकते हैं यहां से भी आप refresh कर सकते हैं अभी मैं क्या करता हूँ इस 2 को change करता हूँ इसमें 7 में convert कर देता हूँ और अब हम देखेंगे line height किस तरह से increase हो रही है इसको मैंने सेव कर दिया है सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पर जाऊंगा इसको हम रिलोड करेंगे जैसे मैं रिलोड करूँगा तो आप चेंजमेंट देख सकते हैं कि जो लाइन की हाइट है यह जो लाइन है फर्स लाइन और सेकंड लाइन है और यह थर्ड लाइन है इनकी जो स्पेसिंग है इन दोनों की बीच की स्पेसिंग है और कह सकते हैं लाइन की जो हाइट है वो चेंज हो चुकी है तो इस तरह से आप लाइन हाइट को यूज कर सकते हैं खींच्जूसिंग किलिए अपनी लाइन के बीच में इस स्पेसिंग देने के लिए आपके छीसियतलर्यून की है time आई होपिश एक फोंड़ को सिजısı माइन हाई होगा इस पेसिंग देना में थाई होगा यह आप आप tahu यह होगा अपने webpages बनाने के लिए website designing के लिए और presentations के लिए so thank you guys meet me in the next video तब तक के लिए goodbye your feedback is valuable for all so please comment like and share with your friends thank you